Namaskaar Doston, swagat है आपका StudyWithAMC channel. दोस्तों आप लोग जानते हैं कि बीपीएससी के एग्जाम इसके एडमिट कार्ड को 30 तारीख को यानी कि आज जारी कर दिया गया है। तो इसको लेकर बहुत से कन्फ्यूजन थे, बहुत से क्वेश्चंस थे आप लोगों के, तो सब कुछ इस वीडियो में क्लियर होने वाले। सबसे पहले एक यहाँ पर नोटिस देख सकते हैं, ये नोटिस आज ही जारी किए गए हैं, ठीक है। और ये बीपीएससी की तरफ से बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। बताया जा रहा है कि 67वीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता पुनर्परीक्षा का प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर दिनांक 20/9/2022 को अपलोड कर दिया गया है। यहाँ पर एडमिट कार्ड उपलब्ध है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उस लिंक के माध्यम से आप लोग अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे में यहाँ पर एक इसके साथ एक फॉर्म को संलग्न किया गया, ये फॉर्म जिसमें कि घोषणा पत्र लिखा हुआ है, इसको प्रिंट कर लेना है। ये किन के लिए है? तो ये सिर्फ उन उम्मीदवारों के लिए है जिनके फ़ोटो सही से नहीं थे, ठीक है, जिनके फ़ोटो सही से स्पष्ट नहीं थे, साफ सुथरे नहीं दिख रहे थे फॉर्म में, या फ़ोटो सही से नहीं है, तो वैसे लोग यहाँ पर अपने इस प्रकार के घोषणा पत्र को डाउनलोड करके प्रिंट करके अपना फ़ोटो यहाँ पे चिपका सकते हैं और यहाँ पर अपना हिंदी में इंग्लिश में सिग्नेचर कर सकते हैं। पर ये सिर्फ वैसे उम्मीदवार के लिए है जिनके फ़ोटो वगैरह साफ नहीं थे, जिनके हस्ताक्षर सही से नहीं दिख रहे थे, पढ़े जाने लायक नहीं थे, तो ये सिर्फ उन लोगों के लिए है। बाकी क्वेश्चन थे आप लोगों के कि सर जो एग्ज़ाम में सम्मिलित नहीं हुए थे पिछले एग्ज़ाम में, तो क्या उनके लिए एडमिट कार्ड जारी होगा? तो बिल्कुल उन्हें भी मौका दिया गया है, वो भी अपने एग्ज़ाम को दे सकते हैं। जो एग्ज़ाम में सम्मिलित नहीं हुए थे पिछले एग्ज़ाम में, जो एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था, तो वो लोग भी अब इसमें दोबारा से फिर से एग्ज़ाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बीपीएससी की तरफ से बहुत अच्छा कदम उठाया गया है, तो इसके लिए thank you BPSC team, thank you board को। तो चलिए आपको बताते हैं किस प्रकार से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। सबसे पहले आप लोग को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना, लिंक नीचे मिलेंगे, वहाँ पे लॉगिन करते ही आपके सामने इस प्रकार से आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालना है। वो डालते ही आपके सामने इस प्रकार से स्क्रीन पर दिख जाएंगे। तो यहाँ पर साइड में देख सकते हैं, यहाँ पर PT admit card download yellow colour में दिख रहा है एडमिट कार्ड के सेक्शन में। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने से इस प्रकार से एडमिट कार्ड आ जाएंगे। ऊपर दिया हुआ है print in A four size only, click here to print पे क्लिक करते ही आपके एडमिट कार्ड प्रिंट हो जाएंगे। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करना कोई बड़ी बात नहीं है। तो एग्जाम आप लोग जानते हैं कि एक ही डेट में आयोजित करवाए जाएंगे, 30/9/2022 को। बेस्ट ऑफ लक आप सभी को। Thanks for watching, bye bye and take care.